सेकंड पार्ट में आपका फिर से एक बार स्वागत है विद्यार्थी मित्रों। इस वीडियो में हम लोग यूनिट टू प्रोग्रामिंग सी इस सब्जेक्ट के यूनिट टू का basics of C programming part देख रहे हैं। सेकंड यूनिट में हम लोग अब देखेंगे कैरेक्टर सेट इन सी। किसी भी भाषा में जब भी हम लोग किसी भाषा को पढ़ते हैं या उसमें लिखने का काम शुरू करते हैं तो हम लोग अल्फ़ाबेट्स का इस्तेमाल करते हैं। तो प्रोग्रामिंग सी ये लैंग्वेज है, कंप्यूटर लैंग्वेज है और इसमें भी हम लोग अल्फ़ाबेट्स यानी कैरेक्टर सेट्स का इस्तेमाल करते हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं कैरेक्टर सेट्स, आज के जो लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स है। तो character set which is also known as token में टोकन के लिए हम लोग देखेंगे टोकन की डेफिनेशन क्या है, टोकन्स के टाइप्स क्या। तो आइए वीडियो की शुरुआत करते हैं हम लोग डेफिनेशन ऑफ टोकन से। विद्यार्थी मित्रों ध्यान से देखिए, token is the smallest element in C program. Program का जो सबसे छोटा हिस्सा होता है, सबसे छोटा शब्द होता है, उसको हम लोग बोलते हैं टोकन। C programming लैंग्वेज में छह अलग अलग टाइप के टोकन्स होते हैं। तो कंपाइलर जो होता है उसके सात अलग अलग पार्ट होते हैं। उस कंपाइलर में सबसे पहले जो सिंथेसाइजिंग प्रोसेस होती है उसमें लेक्सिकल एनालिसिस जो होता है, लेक्सिकल एनालिसिस में टोकन का इस्तेमाल होता है। Tokens are recognise by parser. Lexical analyser में जब पार्सिंग होती है तो वहाँ पर, और वो पार्सर अलग अलग टाइप के टोकन्स अलग अलग डेटाबेस में स्टोर करता है, जैसे keyword, identifier, operator, symbols etcetera. तो अभी हमको सिर्फ इस स्लाइड में ध्यान रखना है what is token and how many types of token available in C. Then token is the smallest individual unit in C program. ये इसकी डेफिनेशन आपको याद रखना है, ये आप व्याख्या आपको याद रखना है कि टोकन क्या होता है, प्रोग्राम का सबसे छोटा हिस्सा, स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ प्रोग्राम। और सी में छह अलग अलग टाइप के टोकन होते हैं। आइए हम लोग बढ़ते हैं आगे, देखेंगे टाइप्स ऑफ टोकन। तो छह अलग अलग टाइप जो हमने पिछले साइड में स्लाइड में सुना था उसमें छह टाइप्स यहाँ पर आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। Keywords, identifier, constant, variable, operator and special symbol. तो एक एक को यहाँ जो टोकन्स है, स्मॉलेस्ट यूनिट है, वो प्रोग्राम के जो सबसे छोटे हिस्से होते हैं वो एक तो कीवर्ड हो सकता है, या तो आइडेंटिफायर हो सकता है, या तो कांस्टेंट, वेरिएबल, ऑपरेटर या स्पेशल सिंबल हो सकता है। मित्रों और एक बार मैं एक एग्जांपल देना चाहूँगा कि जैसे हम लोग कोई मकान बनाते हैं तो सबसे छोटा हिस्सा उसमें क्या होगा, ईंट, क्या होगा, रेती, क्या होगा, लोहा, क्या होगा, सीमेंट। तो इसी तरह से प्रोग्राम को कंस्ट्रक्ट करने के लिए जो सबसे छोटे छोटे पार्ट्स हमको लगते हैं वही यहाँ पर बताए गए। जैसे हमको कीवर्ड लगेंगे, आइडेंटिफायर लग सकते हैं, constant, variable, operator and special symbols. तो अब तक आपको याद हो गया होगा definition of token, smallest unit Of C program is known as token. छह टाइप्स होते हैं। फिर से एक बार देखेंगे टोकन्स कौन कौन से होते हैं। Keyword, identifier, constant, variable, operator and special symbol. तो आइए अगले स्लाइड में हम लोग इन छह टाइप्स को वन बाय वन इलॉबरेट करेंगे, समझते हैं कि क्या होता है। सबसे पहला जो टाइप है वो कीवर्ड। तो हम लोग देखेंगे what is keyword. Keyword is a reserve word. इतना ही ध्यान रखना है, कीवर्ड is reserve word, जिसके मायने, जिसका मतलब, जिसका मीनिंग आपके कंपाइलर को पहले से पता है, उसको हम लोग बोलेंगे कीवर्ड। जैसे रियल लाइफ में देखो डजन, डजन का मतलब होता है बारह आइटम, ये आपको पहले से पता है, then dozen is a keyword. Mobile, mobile इस वर्ड का मतलब आपको पहले से ही पता है, ठीक है। कंप्यूटर, प्रोग्रामेबल डिवाइस, आपको पहले से उसका मतलब पता है। तो ये क्या सब क्या हुआ, कीवर्ड, जिसके बारे में पहले से जानकारी कंपाइलर को हो, जिसके मीनिंग पहले से कंपाइलर में स्टोर्ड हो, उसको हम लोग बोलते हैं कीवर्ड। और ध्यान देने वाली बात है कि keyword are not used as a variable और फंक्शन नेम। सी में कीवर्ड्स का इस्तेमाल वेरिएबल के नाम के लिए और फंक्शन के लिए नाम के लिए हम लोग इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो कुछ एग्जाम्पल है कीवर्ड का, जैसा int, float, do, class, while, enum, main function, ठीक है। तो ये ये क्या हुए कुछ कीवर्ड्स जिनके meanings near about there are thirty two keywords जिनके मीनिंग सी कंपाइलर में पहले से स्टोर्ड है, ठीक। तो यहाँ पे हमने देखा टाइप वन टोकन का पहला टाइप है कीवर्ड। कीवर्ड का मतलब होता है reserve word. Token smallest unit, smallest unit का पहला पार्ट कीवर्ड, कीवर्ड का मतलब होता है रिजर्व वर्ड। ऐसे बत्तीस रिजर्व वर्ड सी में है। कीवर्ड के लिए एक नियम है कि कीवर्ड को हम लोग कभी भी वेरिएबल या फंक्शन के नाम के तौर पर इस्तेमाल नहीं करेंगे। यहाँ लास्ट में स्लाइड के नीचे आपको कुछ एग्जाम्पल दिए हैं कीवर्ड्स के। यहाँ पे दोस्तों हम लोग देखेंगे टाइप टू कि टोकन का दूसरा जो टाइप है वो है आइडेंटिफायर। पहला था कीवर्ड, अब आइडेंटिफायर। आइडेंटिफायर क्या है? A name given to variable, array, function, structure और यूनियन। तो कोई एक नाम जो हम लोग देते हैं, जैसा कोई एक पर्सन है, कोई एक बेबी बॉर्न होता है, आगे चल के हम लोग उसको कुछ नाम रखते हैं ताकि उसको यूनिकली आइडेंटिफाई कर सकें, ठीक है। तो उसी तरह से अगर हम लोग कोई फंक्शन, एरे बनाते हैं, स्ट्रक्चर बनाते हैं, तो उसको अपन खुद से नाम देते हैं, तो उस नाम को हम लोग क्या लेते हैं एज अ आइडेंटिफायर। जैसा कि यहाँ पे इंट, अभी अभी हमने पिछले स्लाइड में देखा था int is a keyword, keyword है, लेकिन नम वन, एज या फिर शो ट्वेल्व ये फंक्शन का नाम, तो जो भी नाम हम लोग रखते हैं किसी वेरिएबल का, फंक्शन का या एरे का, तो उसको बोला जाता है आइडेंटिफायर। तो यहाँ डेफिनेशन ऑफ आइडेंटिफायर याद रखना है। बहुत कॉन्सेंट्रेट से आप ये वीडियो सुनो, जब भी वीडियो आप सुनो यूट्यूब पे हेडफोन लगाना है ताकि साउंड क्लियरिटी आए आपको अच्छे से।
तो identifier is a name given to variable, array, function, structure etcetera. Programmer जो भी नाम देता है वेरिएबल्स को, फंक्शंस को, उसको हम लोग बोलते हैं identifier. Reserve word, keyword, a name given to variable function is a identifier. या नीचे एग्जांपल आपको दिया है। अब ये कीवर्ड कितना, आइडेंटिफायर कितना लॉन्ग हो सकता है, अप टू 31 कैरेक्टर आप उसको लॉन्ग बना सकते हो। तीसरा टाइप है टोकन का, स्मॉलेस्ट यूनिट का तीसरा टाइप है वेरिएबल। वेरिएबल क्या है? A value which may change during program execution. जो वैल्यू प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के वक्त बदल सकती है, चेंज हो सकती है, उसको हम लोग बोलेंगे वेरिएबल। तो वेरिएबल बनाने का सिंटैक्स है, सबसे पहले आप लिखेंगे डेटा टाइप, वेरिएबल का नाम एंड वैल्यू, जैसा कि एग्जाम्पल में दिया है यहाँ लेफ्ट हैंड साइड में, स्लाइड में देखो आप लेफ्ट कॉर्नर में डाउन। इंट ए, इंट क्या है? Data type, A is a variable name, इसको असाइन किया है विथ वैल्यू 100, तो ए इज अ वेरिएबल, ठीक है। ए आइडेंटिफायर है, हमने एक दिया हुआ नाम है किसको, 100 इज वैल्यू को। तो कोई एक मेमोरी लोकेशन होगी 2 बाइट की, जिसका हमने नाम क्या, करण क्या किया है एज अ ए, और वहाँ पे वैल्यू क्या होगी 100, ठीक है। तो variable, variable is a value that can be change, change होना ही चाहिए ऐसा नहीं, पर हो सकता है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, वेरिएबल। जैसा रेडियस अभी 5 है, हो सकता है नेक्स्ट टाइम आप इस प्रोग्राम को रन करो तो रेडियस आप 2 या 10 रखो, ठीक है। तो, तो जो भी वैल्यू हम लोग चेंज करेंगे उसको हम लोग क्या बोलेंगे, वेरिएबल। तो अकॉर्डिंग टू रेडियस एरिया हमेशा चेंज होगा, तो एरिया क्या हो गया हमारे लिए, वेरिएबल, ठीक है। तो int is a data type, main function जो यहाँ पे लिखा है मेन विथ ब्रैकेट, ये भी क्या हो गया, keyword. Int is a keyword, लेकिन एरिया क्या है, आइडेंटिफायर। तो आइडेंटिफायर क्या है, is a name given by programmer. किसी वेरिएबल या फंक्शन को जो यूजर या प्रोग्रामर नाम देते हैं उसको हम लोग बोलते हैं आइडेंटिफायर। यहाँ पर एरिया और रेडियस को हम लोग क्या ले रहे हैं, एज अ वेरिएबल। पाई भी क्या है, वेरिएबल। तो ये पूर्णांक संख्या है, that's why radius and area को हमने लिया as a integer, and pi floating value है, अपूर्णांक संख्या है, विथ डेसिमल पॉइंट है, तो इसको हम लोग ट्रीट कर रहे हैं एज अ फ्लोट। तो आइए एक बार रिवाइज करेंगे। अब तक हमने टोकन की डेफिनेशन देखी, smallest unit of C program, उसके छह types, keyword, identifier, constant, variable, operator and symbols. इसी चीज को आगे बढ़ाया हमने कि कीवर्ड टोकन क्या होता है, रिजर्व वर्ड, उसके टाइप्स देखे हमने। आइडेंटिफायर, स्मॉलेस्ट यूनिट, आइडेंटिफायर जो होते हैं टोकन, उनका क्या मतलब है, a name given to variable, तो उसका एग्जाम्पल भी यहाँ पे हमने देखा। तीसरा होता है वेरिएबल्स, ठीक है, टोकन में तो वेरिएबल क्या है, value which may change during program execution, इसको हम लोग बोलते हैं वेरिएबल। कांस्टेंट, वेरिएबल के उल्टा, वेरिएबल क्या है, और वैल्यू विच मे चेंज, But which may not change, जो उसकी कीमत प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के वक्त फिक्स होगी उसको हम लोग बोलते हैं कांस्टेंट। तो यहाँ पे आपको दिखाया है किस तरह से कांस्टेंट बना सकते हैं इनसाइड द प्रोग्राम या आउटसाइड। साथ साथ आप थोड़ा सा यहाँ पे रिवाइज करो। देखो प्रोग्राम स्ट्रक्चर, प्रोग्राम स्ट्रक्चर में यहाँ सबसे पहले हमने लिया हेडर फाइल, कमेंट सेक्शन को मिस किया, हेडर फाइल, ग्लोबल डिक्लेरेशन, जो रेड लाइन दिखा रही है क्या है, ग्लोबल डिक्लेरेशन, मेन फंक्शन। तो यहाँ पे तीन पार्ट हमने लिए, ठीक है। तो ग्लोबल डिक्लेरेशन में यहाँ पे कांस्टेंट बनाया डजन, डजन में हमेशा क्या होगा, वैल्यू हमेशा कितने आइटम आएंगे, ट्वेल्व, तो वो फिक्स है। फिर प्रोग्राम में वो वैल्यू फिक्स रहना चाहिए, किसी यूज़र ने उस वैल्यू को एडिट नहीं करना चाहिए, इसलिए हमने उसको क्या किया, कॉन्स्ट कीवर्ड से एक्सप्लेन किया। इंटीजर है, कंप्लीट वैल्यू है, विदाउट डेसिमल वैल्यू है, इसलिए डेटा टाइप हमने लिया इंट, और वो फिक्स रहनी चाहिए, चेंज नहीं होना चाहिए, इसलिए कांस्टेंट का जो शॉर्ट फॉर्म है const, const is one another keyword, तो हमने कॉन्स्ट कीवर्ड इसके साथ में यूज किया। तो फिर से एक बार देखेंगे, const, const is a fix value, किस तरह से बनता है वो भी हमने यहाँ पे डिमॉन्स्ट्रेट किया। नेक्स्ट ऑपरेटर। मित्रों ऑपरेटर क्या होता है, इट इज अ सिंबल, ठीक है, जिसको हम लोग किसी एक्सप्रेशन में, अरिथमेटिक हो, लॉजिकल हो, रिलेशनल हो, किसी भी तरह के एक्सप्रेशन में जो इस्तेमाल होता है सिंबल, उसको हम लोग बोलते हैं ऑपरेटर, ठीक है। सी में किस तरह के ऑपरेटर होते हैं, arithmetic plus minus division multiplication, या रिलेशनल ऑपरेटर होते हैं less than, greater than, less than equals to, greater than equals to. Logical operator होंगे एंड और एक्स और, बिटवाइज ऑपरेटर होंगे फिर से एंड और, ठीक है, लेफ्ट शिफ्ट राइट शिफ्ट। तो यहाँ पे हम लोगों ने जैसे बताया पाँच से छः अलग अलग टाइप के ऑपरेटर्स होते हैं। तो यहाँ पे आपको याद रखना है operator is a symbol which used in expression. Arithmetic expression हो सकता है, रिलेशनल हो सकता है, लॉजिकल हो सकता है, या असाइनमेंट, किसी भी कंडीशनल, तो किसी भी तरह के एक्सप्रेशन में जो सिंबल इस्तेमाल होता है उसको हम लोग बोलते हैं ऑपरेटर। यहाँ पे जैसे दिया है अरिथमेटिक ऑपरेटर, रिलेशनल ऑपरेटर, ठीक है, असाइनमेंट ऑपरेटर, कंडीशनल ऑपरेटर, तो ये अलग अलग टाइप्स ऑफ ऑपरेटर है। And operator again is a token, character set का एक पार्ट है, that is operator. Finally हम लोग दोस्तों पहुंचे हैं स्पेशल सिंबल्स पे। ऑपरेटर के अलावा भी कुछ सिंबल्स होते हैं जिनको हम लोग बोलते हैं स्पेशल सिंबल्स, जैसे bracket, square bracket, curly braces, comma, यहाँ पे लिखा है लेकिन ये सिंबल जो है कॉमा का वो हम लोग इस्तेमाल करेंगे, comma, semicolon etcetera. Special symbol जिनके अपने कुछ मीनिंग है, ये एक्सप्रेशन में यूज नहीं होंगे लेकिन स्टेटमेंट में, सी प्रोग्राम के स्टेटमेंट में कहीं ना कहीं हम लोग इसका इस्तेमाल करेंगे। जैसे ब्रैकेट का इस्तेमाल हम लोग जब किसी नाम के साथ में करते हैं तो उसका मतलब होता है इट इज़ अ फंक्शन। जब किसी नाम के साथ में अगर हम लोग स्क्वायर ब्रैकेट को यूज करते हैं that means array.
करली ब्रेसेस का इस्तेमाल करेंगे that means body of, ठीक है, ऑफ एनी फंक्शन और एनी ब्लॉक। कॉमा सेपरेशन के लिए, दो अलग अलग वैल्यू या वेरिएबल है उन्हें अलग अलग करना है तो हम लोग इस्तेमाल करेंगे कॉमा। लाइन टर्मिनेट करना है तो वहाँ पे हम लोग सिंबल इस्तेमाल करेंगे that is semicolon, killing operator या टर्मिनेशन ऑपरेटर। तो कुछ और भी सिंबल्स हैं जो स्पेशली पर्पस के लिए सी स्टेटमेंट के साथ में इस्तेमाल होते हैं, तो वो हमने यहाँ पे लिखा है दैट इज स्पेशल सिंबल्स। ठीक है, फिर से एक बार देखेंगे हम लोग। हमने आज के वीडियो में देखा token, smallest individual unit of C program. There are six types of token, token, keyword, identifier, constant, variable, operator and special symbol. फिर हमने कीवर्ड के बारे में देखा, आर रिजर्व वर्ड और उनके कुछ example. Identifier is a name given to variable, array, functions और उसका example. Variable, a value which may change during program execution और उसका एग्जाम्पल, सिंटैक्स भी यहाँ पर दिया हुआ है। Constant, a value which may not change और fix during program execution is constant, तो उसका भी एग्जाम्पल आप यहाँ पर देख रहे हो, रेड लाइन में मैंने यहाँ पर मेंशन किया है। कॉन्स्ट कीवर्ड आपने लगा देना है वेरिएबल के आगे, then it's become a constant. Operator, special, operators are symbols, arithmetical, relational, logical में जो इस्तेमाल होते हैं एक्सप्रेशन में, उनको हम लोग बोलते हैं ऑपरेटर्स। इसके अलावा भी सी स्टेटमेंट में कुछ सिंबल्स इस्तेमाल होते हैं, जैसे bracket, square bracket, curly braces. Bracket इस्तेमाल होगा फंक्शन के साथ में, स्क्वायर ब्रैकेट एरे में, करली ब्रेसेस किसी ब्लॉक के लिए, किसी बॉडी के लिए, तो वह उसको हम लोग बोलते हैं स्पेशल सिंबल। तो मित्रों, जो C programming की अल्फ़ाबेट्स है, टोकन्स है, कैरेक्टर सेट है, उसमें छह अलग अलग टाइप के टोकन्स का इस्तेमाल होता है। फाइनली आज हमने देखा है इस वीडियो में what is token, smallest unit, उसके टाइप्स, छह अलग अलग टाइप हैं, कीवर्ड, आइडेंटिफायर, ऑपरेटर्स, ठीक है। तो ये सारे टाइप्स आपको एक बार रिवाइज करना है। प्रैक्टिस के लिए यहाँ पर आपके क्वेश्चंस है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू बहुत ज़रूरी है। Define the term token and keyword, दो मार्क के लिए पूछते हैं। List all the types of token, यहाँ पे टोकन और उनकी मीनिंग, जैसा operators are the symbols and example, इस तरह से लिखना। एक्सप्लेन टोकन, तो यहाँ पे आपको डिटेल जैसा स्लाइड में मैंने बताया विथ एग्जाम्पल, मीनिंग, पहले छः के छः टोकन के नाम लिखना है, पहले टोकन की डेफिनेशन, छः टोकन्स और फिर वन बाय वन सभी का मीनिंग एंड एग्जाम्पल, ऐसा आपको लिखना है। ये चार मार्क के लिए आता है क्वेश्चन अगर ऑफलाइन पेपर एग्जाम होती है तो। वेरिएबल, अभी अभी हमने देखा वेरिएबल किस तरह से डिक्लेयर एंड इनिशियलाइज होते हैं। वेरिएबल डिक्लेयर करते वक्त हम लोग क्या लेंगे, data type, variable name and value, जैसा इंट एरिया, इंट रेडियस, और रेडियस को हमने वैल्यू दिया फाइव। तो वेरिए how variables are declared and initialize ये आपको पूछा है, तो उस स्लाइड में जो एक्सप्लेनेशन दिया है वो आपको बताना है। How constants are create, constant are create with hash define और कॉन्स्ट कीवर्ड। तो ये विथ कॉन्स्ट जो है ग्लोबल डिक्लेरेशन जो है, इसका एग्जांपल मैंने यहाँ पर आपको दिया है, इसे आपको लिखना है।
आगे का क्वेश्चन देखेंगे, टाइप्स ऑफ ऑपरेटर। यहाँ पर आपके पास टाइप्स ऑफ ऑपरेटर हैं, arithmetic, logical, relational, bitwise, assignment and conditional. There are six types of operator. यहाँ पर आपको लॉजिकल और बिटवाइज ऑपरेटर के बारे में लिखना है। लॉजिकल ऑपरेटर्स, डबल एपरसेंट और डबल कोलन जो इस्तेमाल होता है एंड ऑपरेशन और ऑपरेशन के लिए, लॉजिकल एंड लॉजिकल और, ठीक है, गेट की सिमुलेशन के लिए। इलेक्ट्रॉनिक्स में कुछ गेट्स होते हैं एंड और एक्स और, तो उसके सिमुलेशन के लिए हम लोग इस्तेमाल करते हैं लॉजिकल ऑपरेटर्स। ठीक है मित्रों, तो आज का वीडियो बस यहाँ तक। आशा है आप लोग बहुत ध्यान से सुन रहे होगे और प्रैक्टिस को सॉल्व कर रहे होगे। अगर कोई प्रैक्टिस में आपको डिफिकल्टी आई है तो अगले वीडियो में मुझे पूछना है, कमेंट कर कर देना है। तब तक के लिए गुड बाय।